नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं The Bihar Top. बीपीएससी से चयनित सफल अभ्यर्थी जो हैं उनकी काउंसिलिंग प्रक्रिया चल रही है। काउंसिलिंग की अंतिम तिथि 31 दिसंबर तक थी, जब जो कि अब बढ़ाकर 8 जनवरी 2024 तक कर दी गई है। शिक्षा विभाग ने इस संदर्भ में एक नोटिस जारी किया है। नोटिस में साफ तौर पे लिखा गया है कि सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि शिक्षा विभाग द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग के विज्ञापन संख्या 27 2023 TRE 2 एवं विज्ञापन संख्या 26 2023 TRE 1 से चयनित अभ्यर्थी अध्यापकों की काउंसिलिंग सह उन्मुखीकरण कार्य जिला में किया जा रहा है। काउंसिलिंग सह उन्मुखीकरण की अंतिम तिथि अब बढ़ाकर 8/1/2024 को संध्या 6 बजे तक विभाग निर्धारित किया है। आपको बता दें कि अतः सभी योग्य अभ्यर्थी निर्धारित तिथि के अंदर अपना काउंसिलिंग सह उन्मुखीकरण अपने आवंटित जिले में करा लें। निर्धारित तिथि के बाद काउंसिलिंग सह उन्मुखीकरण की कार्रवाई नहीं की जाएगी। उक्त सूचना state dot Bihar dot G O V dot in slash P R D Bihar पर देखी जा सकती है। तो आपको बता दें कि TRE 2 के माध्यम से जितने भी अभ्यर्थी सफल हुए थे उनकी काउंसिलिंग प्रक्रिया चल रही थी। काउंसिलिंग की तिथि जो 31 दिसंबर तक थी, जिसको शिक्षा विभाग के द्वारा बढ़ाकर अब 8 तारीख तक कर दी गई है। 8 जनवरी 2024 तक अब सभी सफल अभ्यर्थी काउंसिलिंग करा सकते हैं। 8 तारीख के बाद से किसी भी उन्मुखीकरण किसी भी डीआरसीसी केंद्र पर इनकी काउंसिलिंग नहीं की जाएगी। तो सभी सफल अभ्यर्थियों से निवेदन है कि समय रहते, समय जो भी विभाग के द्वारा समय दिया गया है उस समय के भीतर अपनी काउंसिलिंग प्रक्रिया को पूरा करा लें, स्कूल में जाकर ज्वाइनिंग करें और पठन पाठन की क्रिया में अपना सहयोग दें। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।